Welcome to mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में जीके जीएस का 100 क्वेश्चंस को देखने वाले हैं फ्रेंड्स, जो बिहार उत्पाद पुलिस एवं फायरमैन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो पूरा प्रैक्टिस सेट आप लोग जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स देखिए, 27 तारीख को एग्जाम कैंसिल अभी नहीं हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है। इसका कोई भी नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं आया, इसलिए 27 फरवरी को 100% एग्जाम होगी फ्रेंड्स, इसलिए आप लोग तैयारी में लगे रहें। समय बहुत ही कम बचा हुआ है फ्रेंड्स, तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट आप लोग देखें। वीडियो को लाइक नहीं किया फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दिया। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा चैनल टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसको ज्वाइन करके रखिएगा फ्रेंड्स। और उसके नीचे आपका ऑनलाइन जो टेस्ट मैं करवा रहा हूँ फ्रेंड्स, ऑनलाइन टेस्ट जो आप लोग प्रोवाइड कर रहा हूँ उसका भी लिंक नीचे दिया हुआ है, तो वहाँ पर जाकर के ऑनलाइन टेस्ट भी जीके जीएस का जरूर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल है, पाकिस्तान के सर्वप्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? सभी क्वेश्चन का लेवल है जो फ्रेंड्स आपका 10वीं कक्षा के समकक्ष है, ज़्यादा हार्ड है नहीं है फ्रेंड्स, तो ज़्यादा आसान भी नहीं है, मिडिल लेवल का क्वेश्चन है। पाकिस्तान के सर्वप्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? पहला का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स लियाकत अली खान। प्रधान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो लियाकत अली खान। दूसरा नंबर गेस करते चलिए फ्रेंड्स, दक्षिण का गंगा किसको कहा जाता है? दो नंबर सवाल का करेक्ट आंसर गोदावरी को दक्षिण का गंगा कहा जाता है। तीसरा नंबर सवाल को देखिए, फास्ट करेंगे थोड़ा फ्रेंड्स, इथोपिया का पुराना नाम क्या था? तीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A friends Abyssinia. चौथा नंबर सवाल देखिए, संसार का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? सबसे बड़ा द्वीप का रहा है फ्रेंड्स तो कौन सा होगा? तो चार का करेक्ट आंसर होगा, <clears throat> गेस कीजिए फ्रेंड्स, पाँच का, चार का डी हो गया था फ्रेंड्स आपका, सॉरी तीन का हो गया था ना, यहाँ पे आपका तीन नंबर सवाल देखे थे, <clears throat> तीन नंबर हो गया था चार का फ्रेंड्स, तो चार का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ग्रीनलैंड है, जो संसार का सबसे बड़ा द्वीप है। पाँच नंबर सवाल देखिए, किस नदी पर स्वतंत्र भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना बनाई गई? चलिए पाँच का गेस करते चलिएगा आप लोग। तो देखिए किस नदी पर स्वतंत्र भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना बनाई गई थी? तो आपका सतलज नदी पर <clears throat> बनी थी फ्रेंड्स। भाखड़ा नांगल जल विद्युत परियोजना स्वतंत्र भारत की पहली जल विद्युत परियोजना थी, ये भी याद रखिएगा क्वेश्चन, ठीक है फ्रेंड्स। अगर पूछे स्वतंत्र भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना कौन है, तो भाखड़ा नांगल परियोजना है, है फ्रेंड्स। और कौन नदी पर बना था? तो सतलज नदी पर बना था। तो ऑप्शन नंबर डी पाँच का करेक्ट आंसर हो जाएगा। छठा नंबर सवाल आपका है कि विश्व में शक्कर का सबसे अधिक उत्पादन किस देश में होता है? छह का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो आपका इसका क्यूबा हो जाएगा, ठीक है। चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है तो मैक्सिको है फ्रेंड्स, और शक्कर का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो क्यूबा, ये भी आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका कि प्रे प्रेडेंशियल कप किस खेल से संबंधित है? सात का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ये आपका फुटबॉल से संबंधित है प्रे प्रेडेंशियल कप। आठ नंबर सवाल को देखिए, आठ नंबर सवाल है वीनू मकांड किस खेल से संबंधित है? वीनू मकांड आठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स क्रिकेट से संबंधित है। नर्मदा का उद्गम स्थान कहाँ है? थोड़ा फास्ट कर रहे हैं फ्रेंड्स क्योंकि सौ क्वेश्चन है। तो चलिए नौ का गेस करिए, नौ का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो नर्मदा नदी का जो उद्गम स्थल है अमरकंटक है, ऑप्शन नंबर बी नौ का करेक्ट आंसर हो जाएगा। दस नंबर सवाल, पोलो <clears throat> खेल का प्रारंभ भारत के किस राज्य में हुआ था? दस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मणिपुर में हुआ था। ठीक है, पोलो का खेल है राजशाही खेल है जिसे चौगान भी पहले कहा जाता था, जो घुड़सवारी से खेला जाता है, आप लोग को पता होगा। इसका सर्वप्रथम मणिपुर राज्य में प्रारंभ हुआ था ये, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर सवाल आप, आपका विश्व आनंद किस खेल से संबंधित है? बहुत ही फेमस खिलाड़ी है फ्रेंड्स शतरंज का, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कर्णम मल्लेश्वरी किस क्षेत्र से, किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? बारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी भारोत्तोलन में। तेरह नंबर सवाल को देखिए, किस खेल की राष्ट्रीय चैंपियनशिप के लिए संतोष कप दिया जाता है? चलिए संतोष कप किससे संबंधित है? तेरह नंबर सवाल का, तो ये फुटबॉल से संबंधित है। चौदह नंबर सवाल देखिए, किसी अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच का सामान्य समय अवधि क्या होता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है फ्रेंड्स। तो चौदह का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर सी, जो अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच होता है उसका जो अवधि होता है फ्रेंड्स आपका नब्बे मिनट का होता है, इसलिए चौदह का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। पंद्रह नंबर सवाल को देखिए, उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है? उज्जैन, उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है? तो पंद्रह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। पंद्रह नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उज्जैन है किस नदी के तट पर स्थित है? तो क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। पंद्रह का correct answer option number D हो जाएगा। सोलह नंबर सवाल को देखिए, अंकोर वाट जहां एक प्रसिद्ध विष्णु मंदिर है किस देश में है? तो अंकोर वाट जहां एक प्रसिद्ध मन, एक प्रसिद्ध विष्णु मंदिर है वो किस देश में पड़ता है फ्रेंड्स? तो इसका हो जाएगा सोलह नंबर सवाल का आ, कंपूचिया। कंपूचिया का नाम कंबोज भी है फ्रेंड्स, ठीक है, यही अंकोर, अंकोर वाट का विष्णु मंदिर है, ठीक है। तो अंकोर वाट जहाँ एक प्रसिद्ध विष्णु मंदिर है तो कंपूचिया इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कंपूचिया का नाम कंबोज भी कहा जाता है, याद रखिएगा। तो वहीं पर आपका है जो फ्रेंड्स अंकोर वाट जहाँ एक प्रसिद्ध विष्णु मंदिर है तो आपका कंपूचिया इसका करेक्ट आंसर होगा, सोलह का सी हो जाएगा। सत्रह नंबर सवाल आपका है, सारनाथ गंगा तट पर सबसे पर बसे किस शहर के निकटतम है? सारनाथ। सत्रह का correct answer option number C हो जाएगा, वाराणसी हो जाएगा फ्रेंड्स। अठारह नंबर सवाल को देखें, अठारह नंबर सवाल है, पंचशील <clears throat> का सिद्धांत सबसे पहले निम्नलिखित में के द्वारा प्रवर्तित किया गया था। तो देखिए पंचशील का सिद्धांत सबसे पहले किसके द्वारा प्रवर्तित किया गया था? तो अठारह का करेक्ट आंसर बी होगा फ्रेंड्स, भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ था पंचशील समझौता, उसी के बीच में हुआ था ना। अगला है फ्रेंड्स, एक रुपये के नोट को छोड़ शेष नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं?
उन्नीस नंबर देखिए, एक रुपये के नोट पर वित्त सचिव का हस्ताक्षर होता है फ्रेंड्स, बाकी जो भी नोट होते हैं उसमें आपका भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का सिग्नेचर होता है। Option number D correct answer होगा। एक रुपया के नोट छोड़कर कर करके सभी पे आरबीआई के गवर्नर का सिग्नेचर होता है। तो ऑप्शन नंबर डी उन्नीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। बीस नंबर है, काम के बदले अनाज योजना किस पंचवर्षीय योजना काल में प्रारंभ की गई थी? देखिए बहुत अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, ठीक है। बीस का बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, पांचवें पंचवर्षीय योजना में। काम के बदले अनाज योजना किस पंचवर्षीय योजना काल में प्रारंभ की गई थी? तो बीस का correct answer option number B, पांचवी पंचवर्षीय योजना, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आग बुझाने वाली गैस कौन सा है? चलिए इसमें इक्कीस का गेस करिए फ्रेंड्स। तो देखिए आग लगाने वाली गैस तो ऑक्सीजन है, बुझाने वाली कौन हो जाएगा? कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा। डी इसका करेक्ट आंसर होगा इक्कीस का। बाईस नंबर सवाल को देखिए, उष्मा एक उत्तम संचालक है। बाईस का करेक्ट आंसर क्या होगा? उतमा एक उत्तम, उष्मा एक उत्तम संचालक है, तो बाईस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सिल्वर का हो जाएगा फ्रेंड्स। उष्मा का उत्तम संचालक किसमें क्या हो जाएगा? तो सिल्वर है हो जाएगा। अगला है सर्वग्राही रुधिर समूह कौन सा है? कौन सा रुधिर समूह है जो फ्रेंड्स सभी ब्लड को लेता है, वो सर्वग्राह कर सकता है? तो तेईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा फ्रेंड्स। जबकि ओ ग्रुप को सर्वदाता ग्रुप कहा जाता है, याद रखिएगा। सूखा बर्फ क्या है फ्रेंड्स? ये क्वेश्चन तो बहुत बार पहले एग्जाम में पूछा पूछा गया है भी फ्रेंड्स, पूछा भी जा सकता है। तो जो ड्राई आइस होता है वो क्या होता है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है ना, उसी का रूप होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। सूखा बर्फ क्या है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, याद रखिएगा। मानव शरीर में कितनी हड्डियां पाई जाती है फ्रेंड्स? तो पच्चीस का correct answer option number C दो सौ छः हो जाएगा। मलेरिया प्रभावित करता है, देखिए मलेरिया रोग है जो हमारे शरीर के कौन सा भाग को प्रभावित करता है? छब्बीस का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो स्प्लीन को प्रभावित करता है ना, option number B correct answer. Malaria रोग है जो प्रोटोजोआ से प्रसारित होता है फ्रेंड्स, ठीक है, इससे प्रभावित होने वाला अंग है। कहीं पर आपको तिल्ली दे देगा तो कन्फ्यूज नहीं होगा फ्रेंड्स, ठीक है, क्योंकि स्प्लीन का मतलब ही तिल्ली होता है, तो तिल्ली कहे या स्प्लीन कहे एक ही बात हुआ। तो मलेरिया से प्रोटोजोआ द्वारा प्रसारित होने वाला रोग है, इससे स्प्लीन या तिल्ली प्रभावित होता है। पायरिया बीमारी किसमें होता है? तो ये आपका मसूड़ों में लगता है फ्रेंड्स, मुंह में मसूड़ों में लग जाता है। सत्ताईस का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर सवाल को देखिए, एक सामान्य मनुष्य का तापमान, हाँ फ्रेंड्स तो सवाल नंबर अट्ठाईस देखिए, सवाल नंबर अट्ठाईस आपका है <clears throat> कि एक सामान्य मनुष्य का तापमान होता है, एक सामान्य मनुष्य का तापमान कितना होता है फ्रेंड्स? तो देखिए सेल्सियस में देखा जाए तो आपका छत्तीस पॉइंट एट डिग्री या नाइन डिग्री, ठीक है, एट से नाइन डिग्री सेल्सियस में होता है। फॉरेनहाइट में अगर पूछेगा तो फ्रेंड्स तो अंठानवे पॉइंट सिक्स डिग्री फॉरेनहाइट होता है, ठीक है, तो दोनों याद रखिएगा। फॉरेनहाइट में कहेगा तो अंठानवे पॉइंट सिक्स डिग्री फॉरेनहाइट और सेल्सियस में कहेगा फ्रेंड्स तो छत्तीस पॉइंट एट या नाइन डिग्री सेल्सियस होता है। तो इसका correct answer option number B हो जाएगा। उनतीस नंबर सवाल को देखिए कि कह रहा है फ्रेंड्स निम्न में से कौन सा विटामिन खून का थक्का बनाने में सहायक होता है? तो उनतीस का करेक्ट आंसर विटामिन के हो जाएगा। तीस नंबर सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा ग्लैंड्स आंसू बनाता है? ठीक है, कौन सा ग्रंथि है जो आंसू बनाता है? अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, तीस का करेक्ट आंसर, तो इसका नाम है फ्रेंड्स लेक लेक्राइमल, लेक्राइमल ग्रंथि है जो फ्रेंड्स आंसू को बनाता है, तो तीस का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। मछली किस माध्यम से श्वास लेती है, श्वसन कैसे करती है? तो ये आपको गलफड़े से करते हैं ना, गलफड़े को अंग्रेजी में क्या कहते हैं फ्रेंड्स? तो इसको हम गिल्स कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
गिल्स से श्वसन करती है। स्टेनलेस स्टील किन किन धातुओं का मिश्रण होता है? बत्तीस का गेस कीजिएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इस्पात और क्रोमियम का होता है मिश्रण होता है। स्टेनलेस स्टील किन किन धातुओं का मिश्रण होता है? तो इस्पात और क्रोमियम का होता है। तैंतीस नंबर सवाल को देखें कि अमलगम में एक धातु हमेशा होती है, अमलगम में एक धातु हमेशा होती है, वह कौन सी है? तैंतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो तैंतीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी पारा हो जाएगा, ठीक है। अमलगम में एक धातु हमेशा होती है, वह कौन सी है? तो तैंतीस का correct answer option number B पारा हो जाएगा, ठीक है। चौंतीस नंबर सवाल को देखिए, चौंतीस नंबर सवाल आपका क्या है कि निम्नलिखित में किसमें कार्बन मिलता है? तो कार्बन इसमें किसमें मिलता है? चौंतीस का करेक्ट आंसर लिग्नाइट कोयला में आपका जो कार्बन मिलता है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर चौंतीस का एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए लिग्नाइट घटिया किस्म का भूरा कोयला होता है फ्रेंड्स, क्योंकि लिग्नाइट को भूरा कोयला भी कहा जाता है, जिसमें कार्बन की मात्रा पैंतालीस प्रतिशत होती है। तो लिग्नाइट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लिग्नाइट को भूरा कोयला कहा जाता है और विटामिन को मुलायम कोयला कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। पैंतीस नंबर सवाल आपका, स्पेसिफिक ग्रेविटी के सिद्धांत की खोज किसने की थी? पैंतीस नंबर सवाल का correct answer option number B होगा, न्यूटन साहब ने किया था। छत्तीस नंबर, कौन सा प्रणाली अपना भोजन स्वयं बनाता है? छत्तीस का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो जिसमें देखिए कौन सा प्राणी, वो शैवाल, क्योंकि इसमें हरित लवक पाया जाता है फ्रेंड्स, शैवाल एक स्वपोषी होते हैं, इसलिए याद रखिएगा, क्योंकि इसमें क्लोरोफिल रंजक मौजूद होता है, जिसके कारण ये अपना भोजन खुद बनाता है। जलती हुई अगरबत्ती की खुशबू कमरे में चारों ओर फैली होती है, इसका क्या कारण? देखिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चलिए इसका जवाब आप लोग सही करिए। तो देखिए फ्रेंड्स, जो अगरबत्ती हम जलाते हैं तो देखिए खुशबू पूरे कमरे में जो फैल जाती है, उसका जो रीजन होता है फ्रेंड्स गैसीय विसरण का, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, गैसीय डिफ्यूजन जिसको कह सकते हैं, गैसीय विसरण के कारण है जो कमरे में कहीं एक जगह पर अगरबत्ती जलाने से पूरे कमरे में इसको खुशबू फैल जाती है, तो क्या होता है, गैसीय विसरण के कारण होता है, ठीक है, गैसीय डिफ्यूजन के कारण। अड़तीस नंबर, ध्वनि किससे होकर नहीं गुजरती है फ्रेंड्स? तो देखिए वैक्यूम, देखिए यहाँ पर अड़तीस का करेक्ट आंसर होगा क्या, वैक्यूम मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? तो इसका मतलब होता है निर्वात होता है, ठीक है, निर्वात, वात मतलब हवा, जहाँ पर हवा नहीं हो। तो देखिए ध्वनि को गमन करने के लिए माध्यम की जरूरत होती है, तो वैक्यूम में तो हवा होता है नहीं है, निर्वात में तो होता है, वहाँ से होकर नहीं गुजरती है। ऐसे ध्वनि है जो विचलन करती है, चलती है, फिर किसमें, तो अनुदैर्ध्य तरंग में चलती है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। उनचालीस नंबर है फ्रेंड्स, क्वांटम सिद्धांत किसने प्रतिपादन किया? उनचालीस का करेक्ट आंसर होगा मैक्स प्लांक ने किया था फ्रेंड्स। उनचालीस का correct answer option number A हो जाएगा। चालीस नंबर है कैथोड किरणें क्या है? तो कैथोड किरणें क्या है? तो कैथोड किरण है जो चालीस का करेक्ट आंसर इलेक्ट्रॉन है फ्रेंड्स, क्योंकि इस पे निगेटिव चार्ज होता है, तो चालीस का correct answer option number A हो जाएगा। इकतालीस नंबर सवाल, करो या मरो का नारा किसने दिया था? करो या नरो, मरो का नारा किसने दिया था? इकतालीस का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स महात्मा गांधी ने दिया था। आराम हराम का नारा किसने दिया था फ्रेंड्स? तो किसने दिया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। लेकिन करो मरो का किसने दिया था? महात्मा गांधी। आपको याद होगा फ्रेंड्स आठ या नौ अगस्त याद रखिएगा उन्नीस सौ बयालीस को जैसे देखिए पूछा जाता है कि आपका जो भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था फ्रेंड्स, तो भारत छोड़ो को आधिकारिक रूप से घोषणा तो आठ अगस्त को हुआ था, लेकिन पूरे भारत में आह्वान हुआ था नौ अगस्त को, ठीक है। तो आठ या नौ अगस्त दोनों याद रखिएगा, जो ऑप्शन में उस हिसाब से मारिएगा। तो आठ या नौ अगस्त को उन्नीस सौ बयालीस में आपका ऐतिहासिक आंदोलन हुआ था, अंग्रेजों भारत छोड़ो प्रस्ताव को पास करवाया गया था फ्रेंड। उसी समय में करो या मरो का नारा महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था, ठीक है। तो आठ अगस्त का ये प्रस्ताव पारित हुआ था फ्रेंड्स, नौ अगस्त को पूरे भारत में इसका आह्वान हो गया था, तो याद रखिएगा। करेक्ट आंसर और महात्मा गांधी हो जाएगा फ्रेंड्स। कब दिए थे? तो वही आपका भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। पानीपत के द्वितीय युद्ध कब हुआ था? बयालीस का करेक्ट आंसर। तो पानीपत की द्वितीय लड़ाई जो है पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था फ्रेंड्स, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पानीपत के मैदान में हेमू के नेतृत्व में अफगान सेना एवं बैरम खां के नेतृत्व में मुगल सेना के मध्य लड़ा गया था। तो बयालीस का correct answer option number A हो जाएगा। दीन ए इलाही धर्म किसने चलाया था फ्रेंड्स? तैंतालीस नंबर सवाल का गेस कीजिएगा। तो देखिए इसका ईस्वी भी याद रखिएगा, पंद्रह सौ कितना फ्रेंड्स, तो पंद्रह सौ बेरासी, पंद्रह सौ बेरासी में धर्म इलाही किसने चलाया था? तो आपका अकबर के द्वारा चलाया गया था। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दीन इलाही धर्म पंद्रह सौ बेरासी, डेट याद रखिएगा फ्रेंड्स। अगला सवाल है, सीमांत गांधी का नाम था, सीमांत गांधी का नाम क्या था? चौवालीस का करेक्ट आंसर खान अब्दुल गफ्फार खां को सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है। टीपू सुल्तान किस राज्य से संबंधित था? तो टीपू, टीपू सुल्तान था जो आपका मैसूर के शासक था ना, इसका करेक्ट आंसर होगा। हैदर अली की मृत्यु के बाद टी, <clears throat> टीपू मैसूर का शासक बना था, तो यही से संबंधित है। प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था फ्रेंड्स? तो डेट भी याद रखिएगा, प्लासी का युद्ध है तेईस जून, कितना? तेईस जून सत्रह सौ संतावन को लड़ा गया था। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। ये डेट जरूर याद रखिएगा फ्रेंड्स। अगला सवाल है, भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था? अभी मैंने बताया था फ्रेंड्स, उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में, अगस्त उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हो गया था। सैंतालीस का correct answer option number B हो जाएगा। अड़तालीस नंबर सवाल देखिए, दक्षिण भारत में चालुक्य वंश की स्थापना किसने की थी? तो अड़तालीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी पुलकेशन प्रथम ने आपको दक्षिण भारत में चालुक्य वंश की स्थापना किया था, याद रखिएगा फ्रेंड्स। इसका करेक्ट आंसर होगा पुलकेशम, पुलकेशिन प्रथम। उनचास नंबर, इतिहासकार जद्दूनाथ सरकार ने किस मुगलकालीन रचना को मुगल राज्य का गजेटियर कहा? उनचास का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मासिर ए आलमगीरी को कहा था, ठीक है। क्या है क्वेश्चन फ्रेंड्स कि इतिहासकार जदुनाथ सरकार, सरकार ने किस मुगलकालीन रचना को मुगल राज का गजेटियर कहा था? तो मुगल राज का गजेटियर किसको कहा था? तो मासिर ए आलमगीरी को कहा था। जैन धर्म की स्थापना किसने की थी फ्रेंड्स? चलिए पचास नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो जैन धर्म के जो प्रथम तीर्थंकर थे ऋषभदेव, इन्होंने स्थापना किया था। लेकिन पूछ दे आपको जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक कौन था फ्रेंड्स? तो चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी रहे थे जो वास्तविक संस्थापक माने जाते थे, जबकि सिर्फ स्थापना पूछेगा संस्थापक तो आपका ऋषभदेव हो जाएगा। इक्यावन नंबर सवाल को देखिए, अशोक ने कलिंग पर आक्रमण कब किया था फ्रेंड्स? तो इक्यावन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व, ठीक है। कब? दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में किया था फ्रेंड्स। इसी युद्ध के बाद अशोक का हृदय परिवर्तन हो गया था और बौद्ध धर्म को अपना लिया था।
बावन नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, अठारह सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन था? तो बहुत सब पढ़ाया हुआ फ्रेंड्स। देखिए ये रिवीजन वीडियो है फ्रेंड्स, इसको फास्ट में रिवीजन करते हैं। मुझे इसमें मुझे पता है कि सभी का लगभग एट्टी परसेंट क्वेश्चन का जवाब आप लोग को पता होगा, तो रिवीजन लास्ट में करना बहुत ज़रूरी है। तो किसके समय में हुआ था फ्रेंड्स अठारह सत्तावन के विद्रोह? तो लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में लड़ा गया था। अगला फ्रेंड्स, भारत में अंग्रेजी माध्यम की शिक्षा संस्थापक कौन थे? ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, तिरपन नंबर सवाल का फ्रेंड्स गेस कीजिए आप लोग करेक्ट करते हैं या नहीं। भारत में अगर जो अंग्रेजी शिक्षा, अंग्रेजी माध्यम का शिक्षा का संस्थापक का लाने का श्रेय जो मुख्य रूप से देखा जाए फ्रेंड्स तो लॉर्ड मैकाले को देखा जाता, जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट, लॉर्ड मैकाले इसका करेक्ट आंसर हो सकता है, क्वेश्चन आपको पूछ दिया जाए, क्योंकि फ्रेंड्स इसी के अनुशंसा पर है जो बाद में लॉर्ड विलियम बेंटिंक है जो आपका अंग्रेजी को निश्चित विषय मतलब कि घोषित कर दिया था, ठीक है। तो श्रेय जाता है किसको? तो लॉर्ड मैकाले को जाता है, क्योंकि अनुशंसा करके यही दिया था। अगला सवाल है, दक्षिण अफ्रीका से वापस आकर महात्मा गांधी ने कहाँ से प्रथम सफल सत्याग्रह शुरू किए थे फ्रेंड्स? तो चौवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर सी, चंपारण से किए थे उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। अगला सवाल आपका है फ्रेंड्स, पचपन नंबर सवाल है आपका, कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने, किसके शासनकाल में हुआ था कोणार्क मंदिर का? तो पचपन का कोणार्क सूर्य, कोणार्क सूर्य मंदिर है फ्रेंड्स, मंदिर में उड़ीसा में पड़ता है, ये भी याद रखिएगा। तो इसका जो करवाया था किसने? तो आपका नरसिंह देव प्रथम ने करवाया था, ठीक है। अगला सवाल है आपका कि वल्लभाचार्य का जन्म हुआ था, तो छप्पन का correct answer option number A Champaran में हुआ था। संतावन में सिखों के किस गुरु ने अमृतसर शहर की स्थापना की थी? सिखों के, सिखी के, सिखों के टोटल दस गुरु हुए थे फ्रेंड्स। दसवें गुरु कौन थे? गुरु गोविंद सिंह थे, जिन्होंने खालसा पंथ की स्थापना किया था। और अमृतसर शहर की स्थापना की बात की जा रही है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा गेस कीजिए। तो संतावन नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका गुरु रामदास ने किया था, इसलिए करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए, ए हो जाएगा, ठीक है। सिखों ने के किस गुरु ने अमृतसर शहर की स्थापना की थी फ्रेंड्स? तो आपका रामदास ने किया था, तो करेक्ट आंसर संतावन का ए हो जाएगा। अंठावन नंबर सवाल को देखिए, अंठावन नंबर सवाल आपका है कि गुप्त काल का सर्वप्रथम गणितज्ञ एवं खगोलविद कौन था? अंठावन का गुप्त काल का सर्वप्रथम गणितज्ञ एवं खगोलविद कौन था? तो अंठावन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी आर्यभट्ट हो जाएगा, ठीक है। अंठावन का correct answer option number B हो जाएगा। उनसठ नंबर सवाल है, अकबर द्वारा कौन सा धर्म चलाया गया? तो उनसठ नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो उनसठ का जो करेक्ट है दिन ए इलाही हो जाएगा। अकबर द्वारा कौन सा धर्म चलाया गया? तो दिन ए इलाही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनसठ का correct answer option number A हो जाएगा फ्रेंड्स। दिन ए इलाही अभी देख क्वेश्चन रिपीट हुआ फ्रेंड्स, कब चलाया गया था अभी मैं बता दिया था, पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में दिन ए इलाही धर्म चलाया गया था। उनसठ का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। साठ नंबर सवाल को देखिए, शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? तो साठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा शिवाजी का जन्म हुआ था कहाँ फ्रेंड्स? शिवनेर, शिवनेर नामक स्थान में हुआ था फ्रेंड्स।
शिवाजी के अगर जो पिता का नाम देखा जाए फ्रेंड्स तो उनका शिवाजी के पिता का नाम क्या था? तो शाहजी भोसले था, याद रखिएगा शाहजी, शाहजी भोसले था जो शिवाजी के पिताजी का नाम था। और माताजी का नाम क्या था फ्रेंड्स? पूछा जाता है कि शिवाजी के माताजी का नाम क्या था, तो याद रखिएगा जीजाबाई। क्या है नाम था? तो जीजाबाई। शिवाजी के माता का नाम जीजाबाई, पिता का नाम क्या था? तो शाहजी भोसले था फ्रेंड्स। इनका जो जन्म कहाँ हुआ था? तो शिवनेर में हुआ था, ठीक है। कब हुआ था फ्रेंड्स? तो सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में के शिवनेर, सोलह सौ सत्ताईस में शिवनेर में हुआ था। अगला फ्रेंड्स, मौलिक अधिकार के बारे में सुनवाई करने का अधिकार किसको प्रदान किया जाता है? इकसठ का करेक्ट आंसर होगा उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय दोनों को दिया जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मौलिक अधिकारों की संख्या कितना है? टोटल अभी छः है फ्रेंड्स, पहले मूल संविधान में सात था, वर्तमान में छः है। मौलिक अधिकार जो मूल अधिकार है अमेरिका के संविधान से लिया गया है। बासठ नंबर सवाल को देखें कि निम्न में कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है। बासठ का correct answer option number D हो जाएगा, सभी पुरुष और महिलाओं हेतु समान काम के लिए समान वेतन का अधिकार। यदि समान काम हेतु समान के समान वेतन यह जो मौलिक अधिकार के अंतर्गत नहीं आता है। तिरसठ निम्न में से कौन सा एक मौलिक अधिकार नहीं है? तिरसठ का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर डी, हड़ताल करने का अधिकार मौलिक अधिकार है? नहीं, बिल्कुल ही हो ही नहीं सकता है फ्रेंड्स। बाकी शोषण के विरुद्ध अधिकार, अवसर की समानता, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, ये सभी मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है। एक अप्रैल 2010 को कौन सा अधिकार भारतीयों को प्रदान किया गया? चौंसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, क्या बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। चौंसठ का करेक्ट आंसर शिक्षा का अधिकार है, ठीक है, शिक्षा का अधिकार है जो एक अप्रैल 2010 को कौन सा अधिकार भारतीयों को प्रदान किया गया? तो आपको शिक्षा का अधिकार प्रदान किया गया था। चौंसठ का correct answer option number A हो जाएगा। पैंसठ नंबर सवाल को देखिए, भारतीय संविधान द्वारा गारंटी प्राप्त निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? पैंसठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। पैंसठ का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर उपरोक्त में से कोई नहीं हो जाएगा। छियासठ नंबर सवाल को देखिए, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने बाल कलाकारों के लिए कितने वर्ष की न्यूनतम आयु निर्धारित की गई है? छियासठ का भी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? देखिए, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने बाल कलाकारों के लिए कितने, बाल कलाकार का ना कितने वर्ष की न्यूनतम आयु, तो बाल कलाकार जो सीरियल टीवी वगैरह इस सब में करता है फ्रेंड्स, तो इसके लिए है जो फ्रेंड्स कोई आयु निर्धारित नहीं की गई, इसलिए ऑप्शन नंबर छियासठ का डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए, बाल कलाकारों के लिए इसके बारे में बाहर रखा गया है फ्रेंड्स, इसको लिए कोई आयु निर्धारित नहीं की गई है। चलिए सड़सठ नंबर सवाल को देखिए, सड़सठ नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से किसे कानूनी अधिकार होता है? सड़सठ का करेक्ट आंसर होगा निर्वाचन आयोग को होता है, ठीक है। सड़सठ का correct answer option number B हो जाएगा फ्रेंड्स।
जितना भी ऑप्शन दिया हुआ है फ्रेंड्स, तो इसमें से कानूनी अधिकार होता है किसको, तो निर्वाचन आयोग को कानूनी अधिकार होता है। अड़सठ नंबर सवाल को देखिए, चतुर्थ स्तंभ फोर्थ स्टेट शीर्षक पद का प्रयोग निम्न से किसको इंगित करता है फ्रेंड्स? तो देखिए फोर्थ स्टेट आप लोग को पता होगा, ये आपका प्रेस तथा समाचार पत्र वाला हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी अड़सठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनसठ नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार राजनीतिक अधिकारों की श्रेणी में आता है? राजनीतिक अधिकारों की श्रेणी में कौन सा आता है? तो उनसठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, निर्वाचित होने का अधिकार। निर्वाचित होने का अधिकार है जो फ्रेंड्स आपका राजनीतिक अधिकार की श्रेणी में आता है। उनहत्तर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, उनसठ का, उनहत्तर का correct answer option number A हो जाएगा। सत्तर नंबर सवाल को देखिए, वर्ष 2005 में सूचना के अधिकार की परिपाटी में अग्रणी व्यक्ति कौन है? सत्तर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number D Aruna Roy हो जाएगा। ठीक है, अरुणा राय ने वर्ष 2005 में सूचना का अधिकार को परिपट्टी में लाने के लिए बहुत प्रयत्न किया था। आरटीआई फ्रेंड्स आप लोग को याद होगा, सूचना के आरटीआई सूचना का अधिकार, तो अरुण राय ने इसमें क्या है फ्रेंड्स को प्रपट्टी में लाने के लिए क्या क्या था, बहुत प्रयत्न किया था फ्रेंड्स। ठीक है, ये जिसके फलस्वरूप क्या हुआ था कि आपका सूचना का अधिकार का विधेयक पारित किया गया था। ठीक है, तो इसमें यही कह रहा है ना, सूचना अधिकार के प्रॉपर्टी में अग्रणी व्यक्ति कौन था, तो ये अरुण अरुणा राय थे थे। इकहत्तर नंबर सवाल को देखिए कि संविधान के अनुच्छेद उन्नीस में निम्नलिखित स्वतंत्रताओं में से कौन सा विशेष रूप से उल्लेखित नहीं है? इकहत्तर का करेक्ट आंसर प्रेस की स्वतंत्रता, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, संविधान द्वारा प्रदत्त स्वतंत्रता के मूल अधिकार के अंतर्गत अनुच्छेद उन्नीस में छह प्रकार के नागरिक स्वतंत्रताओं का उल्लेख किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। तो कह रहा है संविधान के अनुच्छेद उन्नीस में निम्नलिखित स्वतंत्रताओं में से कौन सा विशेष रूप से उल्लेखित नहीं है? तो विशेष रूप से उल्लेखित नहीं है तो प्रेस की स्वतंत्रता है जो उन्नीस में विशेष रूप से उल्लेखित नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला सवाल को देखते हैं। इकहत्तर नंबर सवाल का हो गया। बाकी फ्रेंड्स भाषण एवं अभिव्यक्ति की आज़ादी इसमें है, शांतिपूर्वक शांतिपूर्वक एवं बिना शास्त्र के साथ के साथ सभा करने का स्वतंत्रता है, मुक्त रूप से घूमने की स्वतंत्रता है, लेकिन प्रेस की स्वतंत्रता है जो उन्नीस के थे में विशेष रूप से नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, किंतु क्या सर्वोच्च न्यायालय ने अपने निर्णय में प्रेस की स्वतंत्रता को विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनुच्छेद कितना उन्नीस के ए में रखा है। ठीक है, उन्नीस के ए में रखा है, यह क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, प्रेस की स्वतंत्रता क्वेश्चन आएगा तो आपका उन्नीस का ए में आपका रखा जाता है, तो उन्नीस का ए मारिएगा प्रेस की स्वतंत्रता का। अगला सवाल है फ्रेंड्स आपका बहत्तर नंबर सवाल है कि चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चे को जोखिम भरे काम पर न लगाना किस अधिकार के प्रति संरक्षण है? तो बहत्तर का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स शोषण के विरुद्ध, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। तिहत्तर नंबर सवाल, नागरिक के लिए एक समान सिविल संहिता किस अनुच्छेद में है? ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। तो आपका सवाल नंबर तिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? संविधान के अनुच्छेद चौवालीस, याद रखें चौवालीस के अनुसार राज्य भारत के समस्त राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता लागू करना का प्रयास करेगा। तो अनुच्छेद चौवालीस इसका आप लोग याद रखिएगा।
ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तिहत्तर का चौहत्तर नंबर सवाल देखिए, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को शामिल करने के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या है? क्योंकि फ्रेंड्स भारत को कैसा राज्य बनाना था, एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना था, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए क्वेश्चन घुमा के पूछता है कि कल्याणकारी राज्य के बारे में किससे हमें जिक्र मिलता है, किसमें जिक्र किया गया है, तो वही आपका नीति निर्देशक तत्व में किया गया है, जो आपका आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। ठीक है, नीति निर्देशक तत्व कहाँ के संविधान से लिया गया है, तो आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य है भारत को कल्याणकारी राज्य बनाना। अगला सवाल है, संविधान का कौन सा भाग लोक कल्याणकारी राज्य के विचार का उल्लेख करता है? देखिए तो जिसमें आपका वो हो जाएगा फ्रेंड्स नीति निर्देशक तत्व, तो के लिए गेस कीजिए, तो correct answer option number C होगा। क्योंकि भाग चार में फ्रेंड्स क्या है आपका, संविधान के भाग चार में यह नीति निर्देशक तत्व है ना, तो उसी में कल्याणकारी का, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छिहत्तर नंबर सवाल है, मौलिक कर्तव्यों मौलिक कर्तव्यों को संविधान में सम्मिलित किया गया है, इसका प्रयोजन है। छिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो देखिए मौलिक कर्तव्य छिहत्तर का जो correct answer option number C हो जाएगा, विनाशक एवं असंवैधानिक गतिविधियों को नियंत्रित करना। छिहत्तर का correct answer option number C हो जाएगा। सतहत्तर नंबर सवाल को देखिए कि किसकी अनुशंसा पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है सतहत्तर का। तो स्वर्ण सिंह रिपोर्ट याद करिएगा फ्रेंड्स, स्वर्ण सिंह रिपोर्ट। देखिए पहले जो भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य नहीं था फ्रेंड्स, ठीक है, ये बाद में आपका जोड़ा गया है। बयालीसवें संविधान संशोधन याद रखिए उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में स्वर्ण सिंह रिपोर्ट के आधार पर भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है फ्रेंड्स। और मौलिक कर्तव्य को रखा गया है कितना में फ्रेंड्स, तो आपका तो अनुच्छेद इक्यावन के क में रखा गया, ये भी याद रखिएगा। और किस देश से ग्रहण किया गया मौलिक कर्तव्य, तो रूस के संविधान से। अठहत्तर नंबर सवाल को देखिए, भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व को लिया गया है। अभी मैं बार बार बोलते रहता हूँ फ्रेंड्स, देखिए बार बार रिपीट इसलिए करता हूँ कि बार बार आप सुनते रहिएगा तो फ्रेंड्स आपको बार बार सुनने से रिपीट करने से क्या होता है, क्वेश्चन याद हो जाता है। तो देखिए नीति निर्देशक कहाँ से लिया गया, तो आयरलैंड के संविधान से लिया गया। अठहत्तर का correct answer option number C हो जाएगा फ्रेंड्स। और संयुक्त राज्य अमेरिका से मूल अधिकार, मौलिक कर्तव्य रूस के संविधान से। अगला है कि आपका मूल संविधान के कौन सा भाग राज्य लोक कल्याण की संकल्पना सम्मिलित की गई है, तो 79 का correct answer option number D, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। वही फ्रेंड्स जब भी कल्याणकारी की बात आएगी फ्रेंड्स आप नीति निर्देशक तत्व आंख मूंद करके मारिएगा। अस्सी नंबर सवाल आपका है, मूल कर्तव्यों का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया? अभी मैंने बताया अस्सी का करेक्ट आंसर हो जाएगा इक्यावन का ए, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मूल कर्तव्य। अगला सवाल है, अटलांटिक महासागर के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और चयन कीजिए जो सही नहीं है। जो सही नहीं है उसके बारे में आपको चयन करना है इक्यासी का। तो इक्यासी का डायरेक्ट आंसर मैं बता रहा हूँ फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, यह पृथ्वी का लगभग तीस प्रतिशत क्षेत्र आच्छादित कर, आच्छादित करता है। इक्यासी का करेक्ट आंसर नहीं होगा, क्योंकि फ्रेंड्स देखा जाए तो लगभग आपका बाईस से ते, तेईस परसेंट, तेईस पॉइंट समथिंग एट या नाइन प्रतिशत ही आपका यह आच्छादित करती है अटलांटिक महासागर, ना कि तीस प्रतिशत। इसलिए आपका बी है जो उसके बारे में गलत है। बाकी है जो बाकी इसके बारे में जो भी कथन है फ्रेंड्स, यह विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर है, ये सही है। यह उत्तर में आर्कटिक महासागर से लेकर दक्षिण में अंटार्कटिका तक फैला, ये भी सही है। यह सर्वाधिक खारा महासागर है, ये भी सही है, ठीक है। अगला है सरदार सरोवर परियोजना में लाभान्वित होने वाले राज्य कौन है? तो बेरासी का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा फ्रेंड्स आपका गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश एवं राजस्थान है जो सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित होते हैं। बेरासी का तिरासी नंबर सवाल को देखिए, तिरासी नंबर सवाल आपका है कि बाना सागर परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है, ठीक है। तिरासी का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number D Uttar Pradesh, Madhya Pradesh तथा बिहार का। बान, बान सागर परियोजना है जो यूपी के हो गया और बिहार का मध्य प्रदेश तीनों की राज्य की संयुक्त परियोजना है। तो तिरासी का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा फ्रेंड्स, बाण सागर, याद रखिएगा। यूपी, एमपी और बिहार। अंकलेश्वर तेल क्षेत्र अवस्थित कहाँ है फ्रेंड्स? तो आपका अंकलेश्वर कहाँ पड़ता है? तो गुजरात में पड़ता है। चौरासी का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा फ्रेंड्स। अगला सवाल आपका है, सूची में दिया हुआ है कि यहाँ पर दिया हुआ है फ्रेंड्स, खान दिया हुआ है एक साइड में, क्या है, माल, मालज खंड है, कोरबा है, पन्ना है, कोंडा में, कहाँ कहाँ ये किससे संबंधित है फ्रेंड्स, इसके लिए है पचासी का। तो देखिए मालज खंड है जो तामा एस के लिए जाना जाता है, एक का हो जाएगा आपका तीन हो जाएगा, ठीक है, एक का तीन, एक का तीन हो गया। मालज खंड है जो तांबा के लिए प्रसिद्ध है फ्रेंड्स। उसके बाद में कोरबा है, तो कोरबा किसके लिए है? तो कोरबा है जो आपका कोयला के लिए प्रसिद्ध है। दो बी का वन पन्ना है जो हीरा के लिए फ्रेंड्स, बच गया को, को, कोडरमा तो अभ्रक के लिए है। तो करेक्ट आंसर पचासी का ऑप्शन नंबर ये होगा, ए का तीन, बी का वन, सी का दो और डी का चार। अगला सवाल को लेते हैं, छियासी नंबर सवाल को देखें कि निम्नलिखित राज्यों में से किसके वन क्षेत्र सर्वाधिक है, किसका वन क्षेत्र है जो सर्वाधिक है। छियासी का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number B Madhya Pradesh हो जाएगा। निम्नलिखित राज्यों में किसके वन क्षेत्र सर्वाधिक है, छियासी का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B MP. MP में सबसे ज़्यादा वन पाया जाता है ना। सतासी नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है। तो सत्ताईस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका फिनलैंड ओस्लो, ठीक है। फिनलैंड की राजधानी ओस्लो नहीं है फ्रेंड्स, इसका क्या हेलेंसिकी है ना, फिनलैंड की राजधानी कहाँ है, हेलेंस्की है ना कि ओस्लो है, तो ये नहीं है आपका एक गलत हो गया। बाकी फिजी की, फिजी की राजधानी सुवा हो गया, गुयाना का जॉर्ज टाउन हो गया, लेबन, लेबनान का बेरूत राजधानी, ये सही है। तो सभी की राजधानी याद रखिएगा, फिजी की राजधानी सुवा, और फिनलैंड का कभी बताया फ्रेंड्स हेलेंस्की होता है ना, और गुयान, गुयाना का जॉर्ज टाउन होता है, लेबनान का बेरूत होता है। अट्ठासी नंबर सवाल को देखिए, लोकतल झील किस राज्य में स्थित है? लोकतल झील है जो किस राज्य में स्थित है? अट्ठासी का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मणिपुर राज्य में स्थित है। लोकतल झील किस राज्य में है? तो मणिपुर झील में अवस्थित है। अस्सी का, अट्ठासी का correct answer option number A हो जाएगा। नवासी नंबर सवाल को देखिए, सबसे अधिक घना आबाद सार्क देश है।
लोकटक झील हो गया फ्रेंड्स मणिपुर में अठासी का ये और नवासी का है फ्रेंड्स सबसे अधिक घना आबाद सार्क देश है। सार्क देश के में कौन सा देश है जिसमें सबसे घना आबादी हो गया? तो 89 का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बांग्लादेश सबसे अधिक घना आबादी सार्क देश है, ठीक है, बांग्लादेश को माना जाता है, ठीक है। ये सार्क क्या है फ्रेंड्स आप लोग को पता होगा ना, आपका एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन है सार्क है friends, South Asian Association for Regional Cooperation इसका फुल फॉर्म होता है आपका सार्क का। सार्क की स्थापना कब हुआ था फ्रेंड्स? तो उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में, याद रखिएगा इसकी स्थापना हुआ था। जैसे भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव और भूटान, ये सब मिलकर के स्थापना किया गया था फ्रेंड्स, याद रखिएगा। तो देखिए सबसे घना आबाद सार्क देश में बांग्लादेश हो जाएगा, इसकी स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ पचासी में भी याद रखिएगा। नब्बे नंबर सवाल है, एक मानचित्र पर सागर तल से ऊपर समान ऊंचाई वाले स्थान से होकर खींची गई रेखाएं क्या कहलाती है? तो नब्बे का करेक्ट आंसर हो जाएगा समोच्च रेखा कहा जाता है फ्रेंड्स, याद रखिएगा, ठीक है। एक मानचित्र पर सागर तल से ऊपर समान ऊंचाई वाले स्थान से होकर खींची गई रेखाएं समोच्च रेखाएं कहलाती है। इक्यानवे नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इक्यानवे नंबर सवाल का टाइफून चीन सागर में चलता है, तो आप देखिए हरिकेन हिंद महासागर में, चक्रवात पश्चिम द्वीप समूह में और टोरंडो ऑस्ट्रेलिया में। इसमें कौन आपको लग रहा है जो सुमेलित नहीं है? एक साइड में कहाँ चक्रवात का नाम दिया, कहाँ चलता है? तो इक्यानवे का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो देखिए कौन सा, तो इसका करेक्ट आंसर दो हरिकेन ये तो नहीं होगा, तीन चार, ये तीनों सुमेलित नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। टाइफून है जो चीन सागर में चलता है तो कंफर्म है, ठीक है, ये आपका सही है, लेकिन बाकी हरिकेन, चक्रवात, हिंद महासागर ये सब है जो आपका सुमेलित नहीं है। इक्यानवे का correct answer option number D हो जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स देखिए जो आपका है मैक्सिको सिटी की घाटी याद रखिएगा, मिसिसिपी मिसौरी घाटी तथा मालगासी के पास में उठने वाले चक्रवात को क्या कहते हैं? टोर्नेडो कहते हैं, ठीक फ्रेंड्स, टोर्नेडो कहते हैं उसको। तो ये ऑस्ट्रेलिया दिया है, तो ये तो गलत हो गया फ्रेंड्स, ये सुमेलित नहीं है। फिर बच गया फ्रेंड्स आपका, देखिए आपका जो उत्तरी अटलांटिक और पूर्वी अमेरिका के तट पर उठने वाले चक्रवात को क्या कहते हैं? हरिकेन कहते हैं। कहाँ उठता है हरिकेन चक्रवात? तो उत्तरी अटलांटिक और पूर्वी अमेरिका, यहाँ दे दिया क्या चाहिए आपका हिंद महासागर, तो हो गया ना गलत। तो ये आपका इस हिसाब से फ्रेंड्स तीनों है जो फ्रेंड्स आपका है गलत है option, option number A typhoon है जो वहाँ चलता है फ्रेंड्स, ये आपका सही है। और ये चक्रवात जो चलता है फ्रेंड्स उत्तरी प्रशांत के चक्रवात उत्तरी चलता है फ्रेंड्स, ठीक है, उत्तरी प्रशांत में, उत्तरी प्रशांत महासागर को क्या कहते हैं? चक्रवात जो उत्तरी प्रशांत महासागर में चक्रवात चलता है उसे टाइफून कहते हैं। तो ये आपका उत्तरी प्रशांत महासागर चीन हो गया, टाइफून चीन इसका सुमेलित है, बाकी सभी जो आपका गलत है। चलिए अगला सवाल को लेते हैं फ्रेंड्स। अगला सवाल आपका है, भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो बानवे का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी बड़ा निकोबार में स्थित है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य, चलिए तिरानवे नंबर सवाल का correct answer option number A Rajasthan हो जाएगा सबसे ज़्यादा।
तो कावेरी जल विवाद किन राज्यों के मध्य में? चौरानवे का correct answer option number C हो जाएगा फ्रेंड्स, कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में है ना। पिछले बहुत दिनों से फ्रेंड्स, कितने दशकों से कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में कावेरी विवाद चल रहा है। लूनी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है फ्रेंड्स? चलिए पंचानवे का लूनी नदी राजस्थान में अजमेर के दक्षिण पश्चिम से निकलती है, नाग पहाड़ी, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। लूनी नदी राजस्थान में अजमेर के दक्षिण पश्चिम नाग पहाड़ी से निकलती है फ्रेंड्स। नाग पहाड़ी या अरावली श्रेणी जिसे भी कह सकते हैं, तो नाग पहाड़ी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए छियानवे का करेक्ट आंसर हो जाएगा। संतानवे, भारत में प्रथम बहुदेशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया? तो संतानवे का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दामोदर घाटी पर हो जाएगा फ्रेंड्स, दामोदर नदी पर। बैलाडिला प्रसिद्ध किस लिए है फ्रेंड्स? तो अंठानवे का जो करेक्ट आंसर है गेस कीजिए, ये आपका बैलाडिला आपका कहाँ पड़ता है? छत्तीस में पड़ता है फ्रेंड्स, और ये आपका लौह अयस्क के लिए जाना जाता है। बैलाडिला छत्तीस, छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में है फ्रेंड्स, जहाँ एशिया की सबसे बड़ी लौह अयस्क की आपका खान है, इसलिए लौह अयस्क के लिए इसका करेक्ट आंसर बैलाडिला। ये पूछा था बैलाडिला कहाँ है छत्तीसगढ़ के लिए और किसके लिए प्रसिद्ध है? तो लौह अयस्क के लिए। निन्यानवे नंबर, मेटामार्फिक चट्टानों का उदाहरण है। मेटामार्फिक, निन्यानवे का करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए मेटामार्फिक चट्टान को क्या कहते हैं? रूपांतरित या कायांतरित चट्टान कहा जाता है। इसी को समझना है फ्रेंड्स, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं लोग। तो देखिए अगर कायांतरित कहीं दे देता है, कहीं पे रूपांतरित देता है, कहीं मेटामार्फिक दे देता है, तो मेटामार्फिक का मतलब होता है रूपांतरित चट्टान। तो रूपांतरित चट्टान का क्या हो जाएगा इसमें? देखिए निन्यानवे का तो ये आपका स्लेट हो जाएगा, सेल से स्लेट बनता है, ये कायांतरित चट्टान का उदाहरण है। आज का लास्ट रिएक्टर स्केल द्वारा नापा जाता है। फिर सौ नंबर सवाल का correct answer option number C भूकंप की तीव्रता। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें कुछ ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन भी नहीं था फ्रेंड्स, लेकिन लास्ट समय है फ्रेंड्स, तो आपको ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन देखिएगा। जैसे कि इसमें अगर पाँच क्वेश्चन भी अगर आप सीखे होंगे बढ़िया अच्छी तरह से फ्रेंड्स, जो यूनिक था तो वो आपके लिए काफ़ी है, बाकी सबका रिवीजन तो हुआ। तो याद रखिएगा मेटामार्फिक को ही क्या कहा जाता है, तो आपका कायांतरित या रूपांतरित चट्टान कहते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।